TAC TV updates you about Corona situation in Canada and around the globe Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAC TV Canada में बच्चों के लिए कुरोना वारस वेक्सीन की पहली खेप पहुँच कई Ontario में कम उमर बच्चों में वेक्सिनेशन का आगास कर दिया कया 5-11 साल तक के बच्चों को वेक्सीन की पहली डोस लगाई गई Canada और पाकिस्तान की दर्मियान दो तरफा तिजारत को बढ़ाया जाएगा Toronto में पाकिस्तानी कॉंसल जर्नल का कहना था कि कोवीट के बाद दोनों मुमालिक की दर्मियान तिजारत में इसापा होगा Canada में सिंगल कंट्री नुमाईश के निकाद की जड़ जहद भी की जाएगी Canada भर में कोरोना वारस के फिलाव में कमी मरीजों की मजमुई तादा 17,22,390 तक जा पहुझी हलाकती 39,555 हो गई खरीज फारिस के पानियों में अमरीका और एरान की जड़ब एरान के नौ एलकार हलाक हो गए एरान ने अमरीका बहरिया पर 9,000 बार हमले किये अमरीका और अफ़ान तालबान के दर्मियान बात चीत आएंदा हफ़ते होगी अमरीकी वफद की क्यादत अफ़ानिस्तान के लिए नुमाइंदा खुसूसी टॉम वेस्ट करेंगे अमरीकी सदर की जहमूरियत से मतालिक वर्चूल कानफरंस में चीन को मदूव नहीं किया गया कोरोना वारस यॉरप में तबाही पहलाने लगा पांट मा में साथ लाग सजार तमबाद का खच्चा दुनिया भर में कोरोना वारस से मतासर अफ़ाद की तादाद 25 करोड 92 लाग 6,806 तक जा पहुंची मुजी वारस अमबाद 51 लाग 86,781 हो गई हैडलाइन्स आपने जानी और अब खबरे तफसील के साथ कनेडियन सूबे ओंटेरियो में कम उमर बच्चों की वेक्सिनेशन का आगास कर दिया गया है मजी तफसिला चानते हैं इस रिपोर्ट में कनेडियन सूबे ओंटेरियो में कम उमर बच्चों की वेक्सिनेशन का आगास कर दिया गया है और इस सलसले में अब्तिदाई तापर 5-11 साल तक की उमर के बच्चों को मकामी अस्वताल में वेक्सिन लगाई गई है दोसी जाने बच्चों के लिए करोना वैक्सिन की पहली खेफ कैनेडा पहुँच कई है जिससे सूबों और खितों के लिए बड़े पैमाने पर हिफाज़ती टीकों की महिम के अगले मरहले के लिए मनसुबा बंदी शुरू करने का रास्ता साफ हो गया है एल्थ कैनेड हम ने कहा कि हफ़ते के आखिर तक कैनेडा के पास 2.9 मिलियन खुराख होंगी जो नए मनजूर शुदा उमर के खुतूत में हर बच्चे को पहली खुराख देने के लिए काफी है हैल्थ कैनेडा की मनजूरी फार्मासोटिकल कम्टियों की जाने से हिफाज़त और अफाद पाकिस्ताने प्र당 के एकस्वर्ट बढ़ाने के लिए कोश्श है चारी है वाईध अफसिला जानते हैं इस रिपोर्ट में ट्रॉंटो में पाकिस्तान के एक कौंसर जर्ड अबडुलहामीद ने कहा है करिस्फ कि हेड़ायत के सबब کیनेडा विय खथ़सूस ट्रॉंटो मे पाकिस्तानी मस्तुवाइद मतारिफ कराने और पाकिस्तानी प्रोड़क्स की एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए कोशिशें चारी हैं कैनेड़ा में पाकिस्तान के बेशुमार बिजनसमेन दो तरफा तजारत बढ़ाने के लिए अपना केरदार अदा कर रहे हैं COVID-19 के असरा मकामाद खतम होने के बाद बाहमी तिजारत को फरुख मिलेगा और एक दूसरे के मुमालिक में तिजारती वफूत के तबादने होंगे और कैनेडा में सिंगल कंट्री नमाश के इनकाद की जद्द जहद्धी की जाएगी। उन्होंने इन ख्यालात का इजार अफीफ ग्रूप आफ पाकिस्तान के जेर्में राशिद एहमस सिद्धी की से मुलाकात के मौके पर किया जिन्होंने इन से कैनेडा के मारू बिजनसमैन और चेर्मेन यू बी जी कैनेडा रीजन नवीद बुखारी के हमरा ट्रॉंटो में पाकिस्तानी कांसलेट में मुलाकात के दौरान कही इस मौके पर राशिद एहमस सिद्धी की ने पाकिस्तान से कैनेडा को बरामदाद बढ़ाने के तरीखों पर सबादला ख्याल किया और कांसलेट जर्र को बताया कि अफीफ ग्रूप कैनेडा को कागजी मसनुआत की बड अधास सबसे ज्यादा है सुबह भर में कोरोना वार्स से मतासर होने वालों की तादाद छे लाग बारह थाजार नौसोऑ नजिक तक जाप पहुंची है इस हवाले से मजीद चानते हैं कैनेडा भर में करोना वायरिस के फैलाओं में कमी देखने में आ रही है आखरे इतिलाद के मताबिक कैनेडा भर में करोना के मरीजों की मजमुई तादाद 17,72,319 तक जा पहुंची है जबके हलाकते 29,555 हो गई मुल्क भर में 17,19,116 से जायत मरीज सहत्याब हो चुके है आंटेरियो सूबे में करोना केसिस की तादाद सबसे ज्यादा है सूबे भर में करोना वायरिस से मतासिर होने वालों की तादाद 6,12,929 तक जा पहुंची है जबके हलाकतों की तादाद 9,974 है कैनेडा में करोना वायरिस के सबसे ज्यादा हलाकते क्यू बैक सूबे में हुई है सूबे में करोना वायरिस के मच्चमुई केसिस की तादाद 4,44,462 है जबके सूबे में करोना वायरिस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 11,565 तक पहुंच चुकी है कینیڈین सूबे अलबर्टा में भी इस महलिक वाबा में इजाफा देखने में आ रहा है अलबर्टा सूबा इस वक्त करोना वाइरस की वज़ा से बहरानी सूरत इहाल का सामना कर रहा है सूबे में 3,35,004 अफराद करोना वाइरस से मतासिर हुए है जबके 3,227 अफराद हलाक हो चुके है ब्रेटिश कॉलंबिया में केसिस की तादा 2,16,012 है जबके सूबे में करोना वाइरस से होने वाली हलाकतों की तादा 2,304 है खलीच फारस के पानियों पर अमरीका की बहरिया और एरान की पासदारान इंकलाब के एहलकारों में घंसान की जड़ब हुई जिसमें एरान के 9 एहलकार मारे गए मजीद चामते हैं इस रिपोर्ट में जारी बयान में कहा गया है के खलीच फारस में अमरीकी बहरिया के साथ बहुत सी मुक्तसर दोराने की जड़बे हुई जिसमें हमारे 9 फाजी हलाक हो गए कमांडर अली रज़बे के बयान के मताबिक एरान ने अमरीकी बहरिया पर 9 से जायद बार हमले किये और उन्हें पस्वा होने पर मच्चूर किया ताहम एरानी कमांडर ने ये नहीं बताया के जड़बों में अमरीका का कितना नुक्सान हुआ अमरीका की जानिसे, इरानी पासदारा ने इनंकिलाब के इस बयान की तर्दीद या तदीख नहीं की गई है ताहम माजी में अमरीका इरानी पासदारा ने इनकिलाब को खलीच फॉरिस में इस्तियाल अंगेजी और जहरियत पर मतनभा कर चुका है वाज़ रहे कि हाल ही में एरान ने बोही रहामान में अमरीकी बहरी अफ़ार से जड़ब के बाद वैतनाम का एक आउल टेंकर को कब्जे में ले लिया था ताहम एक हफ़ते बाद फरीकेन के दर्मियान मुझाकरात के बाद जहास को छोड़ दिया किया था अमरीका और अफ़ान तालबान के दर्मियान बाद चीट अगले हफ़ते दुबारा शुरू होगी मुझाकरात में देश्चतगर्दी के खिलाव जंग और अफ़ानिस्तान में इनसानी बहरान पर बात होगी मजी तफसिला चांते हैं इस रिपोर्ट में अमरीका और अगवान तालबान के दर्मियान बाद चीट अगले हफ़ते दुबारा शुरू होगी इस हवाले से अमरीकी महकमाई खारजा के तर्जमान नेट प्राइस का कहना है कि तालबान से अगले हफ़ते قطr के दारुलहुमत दोहा में मुझाकरात होंगे उन्होंने बताये के तालबान से मुझाकरात में दहशत गर्दी के खिलाफ चंग और अगवानिस्तान में इनसानी बहरान पर बात होगी अमरीकी वक्त की गयादत अगवानिस्तान के लिए नमाइंदा खुसी टाम वेस्ट करेंगे दूसी जानिप अमरीकी सदर बाइदन ने जमूरियत पर बात करने के लिए 110 मुमालिक को वर्च्वल कांफरेंस में शिर्कत की दावत दे दी के खिलाफ जंग और इनसानी हुकूब का एहतराम जैसे मौजवात पर तबादले ख्याल किया जाएगा आलमी अदारे सहत डबली एचो ने आएंदा पांच माह के दौरान यॉरप में करोना से मज़ीद साथ लाख हलाकतों का खच्छा साहिर किया है मज़ी तफसिला चांते हैं इस रिपोर्ट में आलमी अदारे सहत ने आएंदा पांच माह के दौरान यॉरप में करोना से मज़ीद साथ लाख हलाकतों का खच्छा जाहिर किया है आलमी अदारे सहत ने अपने बयान में कहा कि अगर केसिस इसी तेजी के साथ रिपोर्ट होते रहे और मरीजों की हालत खराब रही तो मार्च 2022 तक यॉरप में हलाकतों की मज़मुई तादाद 22 लाख तक पहुँच जाएगी जबके इस बार आने वाली लहर से हलाकते माजी के मकाबले में तेजी से रिपोर्ट हो रही है उननचास मुमालिक में सुरतहाल ज्यादा तश्वीशनाक होने का खच्छा है WHO ने इतराफ किया कि यॉरप और वस्ती एशिया मुमालिक में बरवक्त इलाच की वज़ा से करोना अमवात की शरह में कमी जरूर आई मगर डेल्टा वैरियन्ट की तबाहकारी को भी नजरनदास नहीं किया जा सकता ख्याल रहे के हालिया कुछ अर्से में यॉरप में करोना केसिस में वाज़े इजाफा देखने में आया जर्मनी, बरतानिया, हॉलेंड और आस्ट्रेलिया में मतासरा अफराद की तादाद में इजाफा हुआ है जिसके बाद हुकुमतों की जाने से नई पाबंदियां भी लगाई जा रही है दुनिया भर में करोना वाइरस से मतासरा अफराद की तादाद 25,92,6,806 तक जा पहुँची है जबके इस मुजी वाइरस से अमवाद 51,86,781 हो गई देखते रहे हैं टाग टीवी